नमस्कार दोस्तों, चलते चलते चैनल में आपका एक बार फिर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, मुंह से लार टपकना, बार बार अधिक थूक आना, इस प्रॉब्लम का समाधान हम एक छोटे से देसी घरेलू नुस्खे से आज आपको बताने वाले हैं। ज़्यादा आपका समय न लेते हुए सीधे पॉइंट टू पॉइंट बात करते हैं और उपचार के बारे में आपको बताता हूं। जिस व्यक्ति के मुंह में बार बार लार आती है, लार टपकती है, उसके कई कारण हो सकते हैं, लेकिन आप बिना टाइम वेस्ट किए अपने घर पे ही देसी घरेलू नुस्खा क्या कर सकते हैं उसके बारे में अभी बात कर लेते हैं। ये जो आप देख रहे हैं, इलायची, सौंठ, सुपारी और मुलहठी, इन चारों सामग्रियों को मिलाकर आप एक चूर्ण बना लीजिए। चूर्ण बना बनाकर उसको कपड़ छान कर लें। कपड़ छान करने के बाद आप उसको किसी कांच के बर्तन में भरकर उसको स्टोर कर लें। यह जो आप मिश्रण तैयार करेंगे यह एक बार में 20 या 25 दिनों से ज़्यादा के लिए ना बनाएं। बार बार इसको तैयार करते रहें और यूज़ करते रहें। इसका सिर्फ आपको एक ग्राम या मैक्सिमम डेढ़ ग्राम, एक से डेढ़ ग्राम की मात्रा में आप इस चूर्ण को लेकर अपनी जीभ पे रख लेंगे और उसको धीरे धीरे करके चूस लेंगे। कोई पानी नहीं पीना है। यह प्रयोग आप किसी भी समय कर सकते हैं। खाना खाने से पहले भी कर सकते हैं, खाना खाने के बाद भी कर सकते हैं। दिन में आप दो बार यह प्रयोग करें। धीरे धीरे कुछ समय के बाद आपको महसूस होगा कि आपकी जो लार टपकने की जो प्रॉब्लम थी, बार बार मुंह में थूक आने की समस्या थी, उसमें आपको आराम मिलने लगा है। तो ये छोटा सा देसी घरेलू नुस्खा है लार टपकने का, मुंह में बार बार थूक आने का। तो इस वीडियो को लाइक करें, इस नुस्खे को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और ऐसे ही छोटे छोटे देसी घरेलू नुस्खे देखते रहने के लिए हमारे साथ जुड़ें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।